हलो नमस्ते कैसे हो आप सब आयुश्य हॉलिस्टिक हेल्थ केर में से मैं डॉक्टर धारा त्रिवेदी आज की वीडियो में आप सब का हर्दिक स्वाकत करती हूँ दोस्तों आज की वीडियो का जो हमारा टॉपिक है वो मुझे बार-बार काफी लोगों ने पुझा मेडम इसा कोई शैंपू बताओ जिसको यूज करने से हैर प्रॉब्लेम से छुट करा मिंचे तो दोस्तों आज की वीडियो में हम देखेंगे कि ऐसा कौन सा हैर शैंपू है जो लगाने से आपके हैर प्रॉब्लेम से छुट करा पा सकते हो तो चलो दोस्तो वीडियो की शुरुवात करते हैं दोस्तो अभी सबसे जाधा जो प्रॉब्लेम है वो है hair से रिलेटेड यानि बालों का जड़ना, बालों का पतला होना, डेंटरफ होना, प्रिमेच्वर ग्रे होना और गंजा पनाना दोस्तों क्या कोई hair shampoo use करने से हम ये सब problem से छुटकारा पा सकते हैं दोस्तों मैंने अपने जो hair section के videos थे उसमें बताया था कि hair falling का, dandruff का या गंजे बन की काफी reasons होते हैं जब तक वो reason देखके आप reason rate नहीं करोगे तब तक सिर्फ कोई shampoo use करने से आपके बालों का जणना भी नहीं बंद होगा के नहीं गंजेपन से छुटकारा मेरेगा तो दोस्तों सबसे पहले वो reason डूड़ना जरूरी है दोस्तों दूसरा है दोस्तों सिर्फ shampoo use करने से बाल उगने नहीं लगते दोस्तों बालों की health अच्छी रखने के लिए बालों को healthy घना और लंबा बनाने के लिए आपको diet भी बहुत अच्छा लेना जरूरी है मतलब आपको diet में iron, folic acid and protein rich खाना खाना चाहिए और दोस्तों दूसरा अभी यह जो atmosphere चलता है means जादा air pollution है इसलिए हम बार बार shampoo का यूज़ करके हमें hair को clean करना पड़ता है तो दोस्तों क्या हम जो shampoo use करते है वो ही तो हमारे बालों को damage नहीं कर रहा है क्या कभी आपने अपना shampoo खरीदने से पहले पड़ा है कि उसके content क्या है उसमें तो ऐसे chemicals नहीं है जो आपके बालों को damage कर रहे है तो दोस्तों सबसे पहले आपको आपके बाल हेल्दी रखने के लिए हर्बल शैंपू का यूज़ करना चाहिए मार्केट में काफी जादा प्रोफेशनल शैंपू मिलते हैं उसमें भी कई शैंपू तो इतने महंगे आते हैं कि हम एफोर्ट भी नहीं कर पाते और उसमें केमिकल की अमाउंट भी बहुत जादा होती है कई बार कुछ कमपनिया हर्बल के नाम पे केमिकल वाले शैंपू बेज रही है तो इन सब में हमको कन्फूजन होती है कि हम ऐसा कौन सा शैंपू यूज़ करें जिससे हमारे बालों का भी डेमेज ना हो और हमारे बाल भी स्वस्थ और चंकिले रहे तो दोस्तो आज के वीडियो में मैं ऐसे कुछ होमेपेथिक शैंपू के बारे में बताओं कि जो हर्बल भी है आपके बालों की हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छे है बालो को स्वस्थ रखेंगे, चमकिला रखेंगे और पैसे में भी इतने महंगे नहीं है तो दोस्तो चलो देखते हैं कि वो शैंपू कैसा है दोस्तो आज के वीडियो में मैं ऐसे 5 शैंपू के बारे में आपको बताऊंगी जो बालो के लिए बहुत इफेक्टिव है उसमें जो नंबर वन शैंपू है वो है दोस्तो जो मैं क्लिनिक में फ्रिक्वेंटली अपने बेशन को रिफर करती हूँ वो जो शैंपू है वो है B&T कंपनी का आर्निका शैंपू दोस्तो आपको होमियोपेथिक में जो भी शैंपू मिलेगा वो आर्निका शैंपू ही होगा क्योंकि आर्निका को होमियोपेथिक में बालो के लिए संजीवनी माना गया है तो दोस्तो ये B&T कंपनी का जो आर्निका शेंपू है वो बालों के लिए बहुत इफेक्टिव है इसमें आर्निका के साथ जबोरेंडी, सिल्विया जैसी होमियोपेथिक दवाई का यूज किया गया है इसमें कोई केमिकल नहीं है और ये जो शेंपू है दोस्तो वो डर्मे है और दोस्तो ये पैसे में भी बहुत किफाईती है ये जो है वो 250 ml आपको 180 रूपीज में मिलता है तो दोस्तो आप ये शेंपू यूज करके आपके बालों को घना और चमकिला बना सकते हो दूसरा जो शेंपू है दोस्तो जो मैं आपको बताने वाली हूँ वो है SPL कंप अर्निका शेंपू और ये जो शेंपू है दोस्तो वो खास करके जिसके बाल ड्राइ हो फीजी हो और हैर कलर का बार बार यूज करने की वज़े से अगर है डेमेज हो गये हो तो ये जो शेंपू है वो उन लोगों के लिए बहुत इफेक्टिव है क्यों कि उसमें एक हैर थेरापी दी गई है जिसमें आर्निका, जबोरेंडी, केलेंडिूला जैसी होमियोपेथिक दवाई है जो बालों के डेमेज को भी कम करती है बाल को एकदम सिल्की और चमकदार बनाती है ये जो शेंपू है दोस्तो ये शेंपू 200 ml आपको 150 रुपीज में मिल जाएगा ये शेंपू है वो कोई भी होमियोपेथिक स्टॉर में इजिली अवेलेबल है दोस्तो तीसरा जो शेंपू है वो शेंपू है एडवेंड कमपनी का नेचरल ये जो शेंपू है दोस्तो इसमें प्रोवीटामिंग है इसमें आर्निका के साथ केलेंडिूला, चाइना और कैंथ जैसी होमियोपेथिक दवाई है जो लगाने से आप काफी ज्यादा हैर प्रोब्लेम से छुटकरा भी पा सकते हो और आपके बाल एकदम चमकदार बनते हैं दोस्तो आगे जो मैं शेंपू के मारे में बताने वाली हूं वो शेंपू है वीजल कमपनी का आर्निका शेंपू ये जो शेंपू है दोस्तो वो 100 ml के पैकिंग में आता है ये शेंपू है ये भी बालो के प्रोब्लेम से छुटकरा पाने के लिए बहुत इफेक्टिव है दोस्तो तो आप होमियोपेथिक स्टोर में से ये वीजल कमपनी का शेंपू ले आ सकते हो और लास्ट में जो शें में थोड़ा इजिंग रहता है तो ये जो शेंपू है उसमें आर्निकर के साथ केलेंडियूला और चाइना जैसी दवाई दी गई है जिसका यूज करने से आप इंफेक्शन से भी छुटकरा पास सकते हो बालों में इजिंग भी नहीं होगी और आपके बाल बहुत चमकदार रहेंगे और जो सकल्प की तवचा है वो भी बहुत साफ और सुथरी रहेंगी ये सारे शेंपू है वो होमियोपेथिक स्टॉर में इजिली अवेलेबल है दोस्तों तो आई होप आपको मेरा ये शेंपू का वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको मेरा ये वी स्टॉरी रहेंगी सब्स्तों